नमस्कार, आपका स्वागत है। मैं मनीष शरण chhattisgarh tak में। आज हमारे साथ छत्तीसगढ़ के बेबाक नेताओं में से एक और शीर्ष नेताओं में से एक छत्तीसगढ़ के डिप्टी सीएम अरुण साव हैं। उन्हीं से जानेंगे कि आज का ये ऐतिहासिक दिन आपके लिए किस तरह से है और आज के दिन कई तरह के जो है इतिहास बनने वाले हैं, विश्व रिकॉर्ड भी बनने वाले हैं, उसके बारे में भी जरा जानकारी देंगे।
22 जनवरी का दिन भारत के लिए बहुत स्वर्णिम और ऐतिहासिक होने वाला है। जब 500 सालों की प्रतीक्षा के बाद आज अयोध्या में भगवान श्री राम के भव्य और दिव्य मंदिर के लोकार्पण का कार्यक्रम होने वाला है और पूरा देश और पूरी दुनिया में भगवान राम को मानने वाले लोग आज के दिन को यादगार और अविस्मरणीय बनाने के लिए अपने अपने तरह से तैयारियां कर रहे हैं। और छत्तीसगढ़ भगवान राम का ननिहाल है और इसलिए छत्तीसगढ़ में तो उत्सव जैसा वातावरण है। हर गली, हर मोहल्ले, हर गांव, हर शहर में खूब तैयारियां लोगों ने की है। सामाजिक संगठनों ने, धार्मिक संगठनों ने अलग-अलग प्रकार के आयोजन किया है। आज मुंगेली में भी कार्यक्रम होने वाला है, लोरमी में ऐतिहासिक कार्यक्रम होने वाला है, जब बेर से बहुत बड़ी रंगोली बनाई गई है और वहां पर विविध प्रकार के आयोजन हो रहा है। तो निश्चित रूप से आज का दिन पूरे छत्तीसगढ़ में उत्सव की तरह मनाया जा रहा है। छत्तीसगढ़ सरकार ने भी हर विकासखंड में अलग-अलग कार्यक्रम का आयोजन किया है और ये आयोजन अविस्मरणीय यादगार होने वाला है।
आज पूरा भारत और कमोबेश पूरा विश्व जो है राममय हो गया है। आपको बता दें कि जो बेर से रंगोली बनाने का जो या राम की आकृति उकेरने का जो आइडिया है वो इस तरह से है कि बेर कई तरह के होते हैं, कई पीले बेर होते हैं, पके हुए बेर जो होते हैं लाल रंग के होते हैं, ऑरेंज कलर के होते हैं और इन्हीं हरे बेर भी होते हैं। इन्हीं रंगों के बीच जो है एक बड़ा सुंदर आकृति और विश्व का सबसे बड़ा आकृति बनाने वाले हैं। और इस कार्यक्रम में आप, क्योंकि आपकी कॉन्स्टिट्यूंसी में है, तो ये लग रहा है कि राम के नाम पर न सिर्फ पॉलिटिक्स होती बल्कि विश्व रिकॉर्ड भी बन रहे हैं।
देखिए, हम राम हमारे श्रद्धा और आस्था के केंद्र हैं। राम हमारे लिए कोई राजनीतिक माध्यम नहीं है और आस्था और श्रद्धा का विषय होने के कारण आज जब भगवान राम के भव्य और दिव्य मंदिर का लोकार्पण हो रहा है पांच सौ सालों की प्रतीक्षा बाद, प्रतीक्षा के बाद, तो हमारे लिए तो बड़ा दिन है और गौरवशाली दिन है, ऐतिहासिक दिन है, अविस्मरणीय दिन है और इसलिए हमने भी अपने प्रकार से आज के लिए तैयारी की है। आज गांव-गांव, घर-घर में उत्सव मनेगा, दीपक जलाए जाएंगे, राम ज्योति जलेगी, लोगों ने लाइटिंग की है, भजन कीर्तन हो रहा है और निश्चित रूप से पूरा उल्लास, बिल्कुल दिवाली की तरह आज गांव-गांव, शहर-शहर सजे हैं, मंदिर सजे हैं और लोग आज के दिन को पूरी तरह से आज के दिन राम के भक्ति में लोग लगे हुए हैं।
एक तरह की दिवाली जैसी स्थिति बनी है। बात राम की की जाती है तो राजनीति भी बहुत जरूरी है। एक दिन पहले कांग्रेस ने जो है न सिर्फ हनुमान चालीसा का पाठ किया, सुंदरकांड का पाठ किया और दक्षिण मुखी मंदिर के पास, हनुमान मंदिर के पास जाके बड़ा कार्यक्रम किया। थोड़ा एडवांटेज लेने की कोशिश कर रहे हैं पॉलिटिकली क्या?
देखिए, कांग्रेस का चरित्र सबके सामने उजागर है। कभी भगवान राम को काल्पनिक बताते हैं, राम मंदिर के निर्माण में रोड़े अटकाते हैं, लोकार्पण समारोह के आमंत्रण को अस्वीकार करते हैं और भगवान राम के अनन्य भक्त हैं हनुमान जी, और ये हनुमान चालीसा का पाठ, सुंदरकांड का पाठ कर रहे हैं। मैं भगवान हनुमान जी से प्रार्थना करता हूं कि उनको सद्बुद्धि दें और राम के नाम पर राजनीति करने के बजाय यदि राम के प्रति आस्था है तो पूरे श्रद्धा और आस्था के साथ भगवान राम की भक्ति करें।
बिल्कुल पब्लिक डोमेन पे एक सटायर चलता है कि श्री राम और सिया राम में एक फर्क है, कांग्रेस और बीजेपी के राम में, ये उसको समझ में आता है क्या?
देखिए, कांग्रेस पार्टी का चरित्र हमने देखा है, जब चुनाव नजदीक आता है तो जनेऊ पहन के निकल जाते हैं, बाद में आमंत्रण स्वीकार करते हैं, बाद में जिस प्रकार से उनका चरित्र होता है, तो ये कांग्रेस का राम के प्रति जो आस्था श्रद्धा है वो स्पष्ट रूप से दिखता है।
क्योंकि लोकसभा चुनाव है इसलिए इस तरह के जुगाड़ लगाए जा रहे हैं।
ये तो दिखा है पहले भी, पर भगवान राम सबके यहाँ, आज पूरा देश और दुनिया राम की भक्ति में लगी है और आ, ये समझना चाहिए उन्हें।
जी। जब राम की बात हो रही है तो पिछली सरकार ने जो है राम गमन वन पथ की जो है शुरुआत की थी, एक महत्वाकांक्षी योजना थी, क्योंकि राम भगवान जो है वो काफी समय तक छत्तीसगढ़ में रहे हैं और यहाँ से जो है गुजरे हैं। क्या इस योजना के साथ बीजेपी कुछ करने वाली है, कुछ नया होगा इसमें?
देखिए, राम वन गमन पथ ये भारतीय जनता पार्टी की समय की खोज है और योजना है, और जैसा उनका चरित्र उजागर है, ये तो राजनीति कर रहे हैं इस नाम पर, और भगवान राम के प्रति हमारी श्रद्धा, आस्था और निष्ठा जग जाहिर है।
आप क्या करेंगे इस योजना के साथ, क्या कुछ नया कुछ कर रहे हैं?
मैंने कहा कि हम हमारी भगवान राम के प्रति आस्था, श्रद्धा और निष्ठा ये पूरा दुनिया के सामने उजागर है, किसी से छिपा नहीं है।
अंतिम सवाल जो है उप मुख्यमंत्री से, जो कि उनके अपने सरकार के लिए है, सीधे तौर पर पूछते हैं कि आखिरकार जो 11 लोकसभा सीट है, कई लोगों ने कई तरह की भविष्यवाणी की है, आपने भी एफर्ट लगाया हुआ है, 11 कमल खिलेंगे क्या?
निश्चित रूप से छत्तीसगढ़ में 11 की 11 लोकसभा सीटें भारतीय जनता पार्टी जीतेगी और नरेंद्र मोदी जी की झोली में डालेगी।
तो आप थे डिप्टी सीएम अरुण साव, जिन्होंने बेबाकी से अपने सारे बयानों को लेकर जो है प्रतिक्रिया दी है, सारे सवालों पर जो है बेबाकी से बात किया है और ये भी बताया है कि भगवान राम के सच्चे भक्त कौन हैं और किस तरह से 11 अलग-अलग लोकसभा में कमल का फूल जो है वो खिलने वाला है और ये बतौर उपहार जो है वो देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को जो है वो दिया जाएगा छत्तीसगढ़ बीजेपी की तरफ से। कैमरा पर्सन इम्तियाज के साथ chhattisgarh tak बिलासपुर।